Hello guys, welcome to study master. I am GS Rai. चलिए आज का जो लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी जो इंपॉर्टेंट gk/gs की question series चल रही है, जिसके जो भी आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं, जो कि UPPCS, HCS, BPSC, Punjab police, Haryana police, आए दिन फ्रेंड्स कोई ना कोई नोटिफिकेशन आते रहते हैं। तो देखिए सरकारें नोटिफिकेशन निकालती रहती है, लेकिन आपको क्या करना है, खुद की प्रिपरेशन को मजबूत बनाना है, तभी आप दूसरे बच्चों को पीछे छोड़ सकेंगे। तो ये जो gk/gs की श्रृंखला है, ये सीरीज है, question series आपकी काफ़ी हेल्प करेगी। इसमें से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन भी एग्जाम में मिल सकते हैं, मान लीजिए डायरेक्ट नहीं भी मिलेंगे तो अगर आप ये gk/gs सीरीज पूरी देख लेते हैं तो इसमें क्या हो जाएगा, जब आप कोई भी क्वेश्चन पढ़ते हो और कोई भी एग्जाम, मतलब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी notes पढ़ रहे हो, कोई भी बुक पढ़ रहे हो, तो आपको समझ आ जाएगा कि ये क्वेश्चन तो मैंने इस टॉपिक से पढ़ा हुआ है, राय सर ने मुझे पढ़ाया था। तो थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि इस टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं या पूछे गए हैं। तो ये सीरीज को देख लेना, इसका पूरा पूरा लाभ उठा लेना। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप लोग फर्स्ट टाइम है चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबा लीजिए। बेल आइकन दबाएंगे तभी आपको वीडियो का नोटिफिकेशन आपके जो है फोन पे या फिर आपके लैपटॉप पे आपको मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, बारूद का मिश्रण क्या होता है? बारूद का मिश्रण क्या होता है? What is a mixture of gun powder? Option देखिए, बालू और टीएनटी का जो यहाँ पर मिक्सचर है, टीएनटी और चारकोल का मिश्रण है, पोटाशियम नाइट्रेट, सल्फर और चारकोल का मिश्रण है, या फिर सल्फर, बालू और चारकोल का मिश्रण है। तो देखिए यहाँ पर बारूद जो है, गन पाउडर है, ये किसका मिश्रण है? ये पोटाशियम नाइट्रेट, सल्फर और चारकोल का यहाँ पर मिश्रण है। इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो नोट कर लीजिए। तो बारूद एक विस्फोटक रासायनिक मिश्रण है। अब आपको पता है कि गन पाउडर है तो विस्फोटक तो होगा, एक्सप्लोजिव है। It is also called gun powder और ब्लैक पाउडर भी कहते हैं इसको। और इसके अंदर क्या होता है, 75% साल्ट पीटर होता है, 15% सॉफ्ट चारकोल और 10% सल्फर है। और ये जो है यूपीएससी के अंदर या फिर यूपीपीसीएस के अंदर इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जो आगे फर्दर जो ये क्लासिफिकेशन पूछ ली जाती है कि कौन सी चीज़ कितने परसेंट है। जनरली जो है ऑल एग्जाम्स में ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि पोटाशियम नाइट्रेट, सल्फर और चारकोल जो है बारूद के मिश्रण में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। गामा किरणों से क्या हो सकता है? जो गामा किरणें हैं, गामा रेज से क्या हो सकता है? तो ऑप्शन देखिए, जीन म्यूटेशन, छींकना, जलन या फिर जवर। तो गामा किरणों से जीन म्यूटेशन होती है। अब आप सोच रहे होंगे सर जीन म्यूटेशन क्या होती है, तो देखिए यहाँ पर गामा किरणों के द्वारा भोजन पदार्थों से उन जीवाणुओं को मार दिया जाता है और उनका क्षय करते हैं। फल और सब्जियों का अंकुरण रोकने के लिए, अंकुरण की गति कम करने के लिए या अंकुरण में देरी करने के लिए ये जो गामा किरणों का प्रयोग किया जाता है। समझ आ गया आपको कि गामा किरणों से क्या होता है, जीन म्यूटेशन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, वायुमंडल में ओजोन ह्रास मुख्यतः किया जाता है तो किस गैस के द्वारा ये किया जाता है? जो एटमॉस्फेयर के अंदर ओजोन डिप्लेशन होता है, आप लोग इंग्लिश के अंदर भी क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, बाइलिंगुअल सीरीज है, अगर आपका English Medium है तो इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ लिया करो साथ साथ। तो वायुमंडल में ओजोन का ह्रास या ओजोन डिप्लेशन है वो किसके कारण होती है? सल्फर डाइऑक्साइड के कारण, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के कारण, हाइड्रोजन के कारण या फिर क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण। तो आपको पता है कि जो ओजोन है वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा जो है इसको डिप्लीट किया जाता है, ओजोन को इफेक्ट होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा। देखिए यहाँ पर समताप मंडल में ओजोन, तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया कई बार कि ओजोन लेयर किस मंडल में पाई जाती है? समताप मंडल के अंदर। समताप मंडल में ओजोन की मात्रा में कमी को, कमी ही ओजोन परत का ह्रास का कारण बनती है। अवक्षय तब प्रारंभ होता है जब सी एफ एस मतलब क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैसें समताप मंडल में प्रवेश करती हैं, चाहे ये धरती से जाएं या फिर ये सूर्य से आएं। जब ये समताप मंडल में आ जाएंगी तो क्या करते हैं, जो ओ थ्री होता है, क्योंकि जो आपको पता होगा ओजोन का फॉर्मूला ओ थ्री है और जो ओ थ्री है इसमें जो है ओ टू प्लस ओ होता है, वो ओ थ्री बनता है यहाँ पर। तो क्या करती हैं, ये जो एक ऑक्सीजन है इसको अलग, जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है इसमें जो क्लोरीन होता है वो इसको क्या करता है, अलग कर देता है, तो ये सी एल ओ बन जाता है, ये क्लोरीन ऑक्साइड बन जाता है और ऑक्सीजन अलग रह जाती है। तो वहां पर क्या होता है, ओजोन के अंदर छिद्र या छेद होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो ध्यान रखना इन चीजों का, ये मैंने फॉर्मूला भी आपको यहाँ पर बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, निम्नलिखित शहरों में से एक प्रसिद्ध स्मारक रूमी दरवाजा, ये क्वेश्चन पूछा गया इसलिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है। रूमी दरवाजा कहाँ पर स्थित है? रूमी दरवाजा कहाँ पर है? लखनऊ में, दिल्ली, आगरा या फिर मथुरा में। तो भाई रूमी दरवाजा कहाँ पर है? लखनऊ के अंदर है, याद रखना। सिंपल सा क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। और यह जो रूमी दरवाजा है ये अवधी वास्तुकला से बना हुआ है। कौन सी वास्तुकला से बना हुआ है? अवधी वास्तुकला से बना हुआ है। और अगर किसी को PDF चाहिए हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए लिंक नहीं दिया हुआ, लिंक मिसिंग है, तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, या फिर at the rate study master लिखकर आप लोग जो है टेलीग्राम से हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर आपको ये सारी PDFs मिल जाएंगी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, फिरदौस मंजिल किस मुगल राजा को कहा जाता है? फिरदौस मंजिल किस मुगल राजा को कहा जाता है? मोहम्मद शाह रंगीला, शाह आलम द्वितीय, अकबर द्वितीय या फिर बहादुर शाह प्रथम। तो भाई जो ये ऑप्शन देखिए, फिरदौस मंजिल किसको कहा जाता है? तो शाह आलम द्वितीय को फिरदौस मंजिल भी कहा जाता है। शाह आलम द्वितीय का ही नाम है फिरदौस मंजिल। और बक्सर के युद्ध में ये अंग्रेजों के सामने ये हार गए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेहरुनिसा किस नाम से प्रचलित थी? मेहरुनिसा किस नाम से प्रचलित थी? नूरजहां, मरियम जमनी, सलीमा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो मेहरुनिसा किसका नाम था? नूरजहां का। नूरजहां को क्या कहा जाता था? मेहरुनिसा। और ये जो है जहांगीर की पत्नी थी। नूरजहां किसकी पत्नी थी? जहांगीर की। यहाँ पर लिखा हुआ आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं। मेहरुनिसा शेर अफगान की विधवा थी और जहांगीर की पत्नी थी, जिसे जहांगीर ने नूरजहां की उपाधि दी थी। नाम क्या है उनका? मेहरुनिसा। याद रहेगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची किन चार राज्यों से अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित है? तो यहाँ पर कौन सी अनुसूची की बात की जा रही है? छठवीं अनुसूची की। सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ कि भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? कुल अनुसूचियां कितनी हैं बताइए भाई, कितने शेड्यूल्स हैं, टोटल शेड्यूल्स कितने हैं? ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए आई होप आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर करेंगे। तो भारतीय संविधान की छठी अनुसूची किन चार राज्यों से यहाँ पर जो है डील करती है? ऑप्शन देखिए, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा या फिर नागालैंड, असम, मेघालय, त्रिपुरा या फिर मिजोरम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड। तो जिन्होंने संविधान की अनुसूचियां पढ़ी हैं, मैंने अनुसूचियों वाला लेक्चर करवाया था अच्छे से, आपको पता है लेक्चर्स कहाँ पे मिल रहे हैं आपको सारे लेक्चर्स, और यूट्यूब पे सारे लेक्चर्स मैंने दिए हुए हैं। हमारी बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको वीडियोस मिल जाएंगी, वहां से जाके आप लोग देख लीजिए। GK gs के lecture series दी गई है जिसमें थर्टी लेक्चर्स हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो जिसमें General Studies पूछा जाता है वो तीस लेक्चर देख लो फ्रेंड्स, तीस लेक्चर काफी इंपॉर्टेंट है। वो थर्टी लेक्चर्स आपको जो है gk gs की कंप्लीट रिवीजन करवा देंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। अगर आप वो तीस लेक्चर देख लेते हैं तो आपको सारी gk gs की रिवीजन हो जाएगी, चाहे आपका किसी भी स्टेट का कोई भी एग्जाम हो, वहां पे आपको जो है उससे हेल्प जरूर मिलेगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के अंदर जो है छठी अनुसूची में बताया गया है। और यहाँ पर देख लीजिए पांचवी अनुसूची में क्या दिया गया है। संविधान की पांचवी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को छोड़कर, ये चार राज्यों को छोड़कर बाकी सभी जितने भी अनुसूचित क्षेत्र हैं या फिर अनुसूचित जनजातियों हैं उनके प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित बात की गई है। तो पांचवी अनुसूची में सभी क्षेत्रों की बात की गई है और छठी अनुसूची में इन चार राज्यों की ही बात की गई है जो कि अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में इसमें बताया गया है। आई होप आपको ये याद रहेंगी पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची, मतलब फिफ्थ शेड्यूल और सिक्स्थ शेड्यूल के बारे में चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुसूची में से कौन सा नया राज्य बनाने के लिए संशोधन किया जाता है? तो अगर मान लो कोई नया राज्य बनाना है तो उसके लिए किस अनुसूची में संशोधन करना पड़ेगा? पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी? सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर कोई नया राज्य बनाना है तो पहली सूची में संशोधन है, क्योंकि पहली अनुसूची क्या है? संघ और राज्य। पहली अनुसूची क्या कहती है? संघ और राज्य के, राज्य क्षेत्र के बारे में बताती है। तो एक बार सूचियों के बारे में जाकर ध्यान से पढ़ लेना, जो शेड्यूल्स के बारे में है, अनुसूचियों के बारे में पढ़ लेना, तो आपको उससे थोड़ा आइडिया हो जाएगा। राइट आंसर क्या है? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का संविधान भारत के सुप्रीम कोर्ट को केंद्र और राज्यों के बीच विवादों का निर्णय किस क्षेत्र के तहत लेने का अधिकार देता है? अब ये तो आपको पता है कि जो सुप्रीम, अगर मान लो राज्यों और केंद्र सरकारों के बीच में कोई मतभेद हो जाए, कोई विवाद हो जाए, तो उसका निर्णय कौन करता है? Supreme court. तो सुप्रीम कोर्ट को ये पावर्स कहाँ से मिली है? अपीलीय न्यायाधिकार से, वास्तविक न्यायाधिकार से, सलाहकार न्यायाधिकार से या फिर रिट न्यायाधिकार से। तो कैसे इनको ये पावर मिली है? तो इनके पास ये जो पावर है वास्तविक न्यायाधिकार के द्वारा इनके पास ये पावर दी गई है। भारत का संविधान भारत के सुप्रीम कोर्ट को केंद्र और राज्यों के बीच विवादों का निर्णय वास्तविक न्यायाधिकार के तहत लेने का अधिकार देता है, de facto jurisdictions. Next question देखिए यहाँ पर, लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन किस लिए किया था? लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन किस लिए किया था? ऑप्शंस देखिए यहाँ पर, आतंकवाद तथा राष्ट्र विरोधी गतिविधियों को रोकने के लिए, भारत में शिक्षा सुधार के लिए, उच्च न्याय न्यायपालिका में भारतीय न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए, या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो भाई लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन क्यों किया था? हंटर आयोग शिक्षा से संबंधित है, आप सभी को पता होगा, नहीं पता होगा तो आगे से आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे। हंटर आयोग शिक्षा से संबंधित है। तो लॉर्ड रिपन ने 3 फरवरी अठारह सौ बयासी को सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग का गठन किया था। विलियम हंटर वायसराय की कार्यकारी परिषद के सदस्य थे। इस आयोग ने भारत में शिक्षा सुधार के लिए प्रारंभिक शिक्षा व उच्च शिक्षा में सुधार के लिए कई महत्वपूर्ण सुझाव भी दिए थे। तो हंटर आयोग किससे संबंधित है? शिक्षा से संबंधित है। ध्यान रहेगा, सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिए, भारतीय टंकण व कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने पारित किया? Which viceroy passed the Indian Typing Paper Currency Act? Lord Minto, Lord Hardinge, Lord Curzon या फिर लॉर्ड डफरिन। सही उत्तर क्या है? Lord Curzon.
जनवरी 1899 में लॉर्ड कर्जन को भारत का वायसराय नियुक्त किया गया था। उन्होंने भारतीय टंकण व कागजी मुद्रा अधिनियम 1899 को पारित किया और भारत को स्वर्ण मानक की शुरुआत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसे मराठा मैकियावेली कहा जाता है? किसे मराठा मैकियावेली कहा जाता है? नाना फडणवीस, बालाजी विश्वनाथ, नारायण राव, बाजीराव या फिर संभाजी। तो जो मराठा मैकियावेली किसे कहते हैं? नाना फडणवीस को। ऐसा क्यों कहा जाता है देख लीजिए। तो पेशवा शासन के दौरान नाना फडणवीस मराठा साम्राज्य के प्रभावशाली मंत्री व कूटनीतिज्ञ थे। यूरोपियों द्वारा उन्हें मराठा मैकियावेली कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि एक इटालियन डिप्लोमेट थे निकोल मैकियावेली, तो उनकी तर्ज पर वो मतलब काफी फेमस थे, तो उनकी तर्ज पर ही उनको क्या कहा जाता था? मराठा मैकियावेली। ब्रिटिश साम्राज्य की बढ़ती हुई शक्ति के दौरान भी उन्होंने मराठा साम्राज्य को सुरक्षित रखा। किसने सुरक्षित रखा? नाना फडणवीस ने। तो आप, आई होप आपको ये याद रहेगा, कभी भी ये क्वेश्चन आप ये गलत नहीं करके आएंगे। नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट्स को मुक्त नाइट्रोजन में किसके द्वारा बदल दिया जाता है? इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड, ये आप लोग यहाँ पर इंग्लिश में पढ़ लिया करो। In the nitrogen cycle soil nitrates are converted into free nitrogen by. तो ये नाइट्रोजन साइकिल से रिलेटेड क्वेश्चन है, शायद किसी ने एनवायरनमेंट में पढ़ा हो, साइंस में भी ये पढ़ाया गया है, आप लोग उसमें भी ये देख सकते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर जो नाइट्रोजन साइकिल में सोइल नाइट्रेट्स को फ्री नाइट्रोजन में कौन कन्वर्ट करता है? Nitrifying bacteria, denitrifying bacteria, am ammonifying bacteria या फिर नॉन ऑफ दीज। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। सही उत्तर है बी। तो ये जो मिट्टी के अंदर नाइट्रेट्स होते हैं उनको फ्री नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड के प्रदूषक का जैविक सूचक क्या है? The biological indicator of sulphur dioxide pollutants is, कौन सा है सल्फर डाइऑक्साइड का? काई, smoke, bryophyta, none of these. तो यहाँ पर मोस्ट लिख लीजिए, यहाँ पर वो काई का एज इट इज काई लिखा गया है। सल्फर डाइऑक्साइड के प्रदूषक का जैविक सूचक कौन सा है? काई, धुआं, ब्रायोफाइटा या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर क्या है? काई, जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? मॉस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पानी के फर्न अजोला और साइनोबैक्टीरियम अनाबेना के बीच क्या संबंध है? The relationship between water fern azolla and the cyanobacterium Anabaena is, तो उनमें क्या रिलेशनशिप है? सिम्बायोटिक है, म्यूचुअल है, पैरासिटिज्म है या प्रोटो कॉपरेशन है? तो कौन से हैं वो? सिम्बायोटिक, मतलब सहजीवी हैं ये दोनों आपस में। याद रहेगा आपको, डायरेक्ट क्वेश्चन यही पूछा जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा मूँगा चट्टान का क्षेत्र नहीं है? Which of the following is not an area of coral reef? Mannar की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, लक्षद्वीप या फिर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। तो यहाँ पर देखिए जो मूँगा चट्टान है, कोरल रीफ्स हैं, वो मन्नार की खाड़ी में पाए जाते हैं, लक्षद्वीप में भी पाए जाते हैं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाए जाते हैं, लेकिन खंबात की खाड़ी में ये नहीं पाए जाते। तो यहाँ पर क्षेत्र नहीं पूछा गया तो राइट आंसर क्या है? गल्फ ऑफ खंबात। इसमें और देख लीजिए यहाँ पर कोरल रीफ कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, बे ऑफ मन्नार, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, गल्फ ऑफ कच्छ। यहाँ पर देखिए गल्फ ऑफ कच्छ में पाए जाते हैं, लेकिन गल्फ ऑफ खंभात में नहीं पाए जाते, तो एग्जाम में जाके कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट देखिए, नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किसके काल में हुआ था? नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किसके काल में हुआ था? चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त या समुद्रगुप्त? तो जो नालंदा विश्वविद्यालय का विकास है वो कुमारगुप्त के समय में हुआ था। नालंदा विश्वविद्यालय का विकास गुप्त राजा कुमारगुप्त के समय हुआ था, और जो कुमारगुप्त हैं वो किनके पुत्र थे? तो वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के पुत्र थे। कुमारगुप्त चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के पुत्र थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बौद्ध धर्म का कौन सा अंग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता है? तो बौद्ध धर्म का कौन सा अंग मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता है? सिंपल सा डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। ऑप्शंस देखिए, हीनयान, महायान, वज्रयान या इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर क्या है? हीनयान जो है मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करता, और ये जो है हीनयान जो है बौद्ध धर्म की शिक्षाओं पर जो है विश्वास करते हैं कि बुद्ध ने जो हमें समझाया है, जो हमें सिखाया है, हमें उस पर काम करना है। हीनयान बौद्ध धर्म की शिक्षाओं पर विश्वास करते हैं। हीनयान मूर्ति पूजा पर विश्वास नहीं करता है और न ही यह विश्वास करता है कि बुद्ध भगवान थे। वो ये नहीं कहते थे कि बुद्ध भगवान थे, वो सिर्फ एक रास्ता थे, उन्होंने सही जीने का रास्ता सिखाया है। ये मानते थे कि उनकी शिक्षाएँ अच्छी थी, लेकिन वो भगवान नहीं थे। नेक्स्ट देखिए, सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? देखिए, जब भी आप किसी एग्जाम में जाते हैं, आप एग्जाम में जाकर बैठे होते हैं, क्वेश्चन ऐसा आ जाता है, आप लोग सोचते हैं कि यार मैंने इतनी स्टडी की है, मैंने इतना पढ़ा है, मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस किए हैं, बहुत सारी बुक्स भी पढ़ी हैं, लेकिन ये क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से आ रहे हैं। अगर आप हमारी जो ये question series चल रही है ये कंप्लीट देख के जाएँगे, कंप्लीट question series अगर आप लोग देख लेते हैं तो आपको ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा जो एग्जाम्स में लगेगा कि बाहर से आया। ठीक है, 10-20% कोई और क्वेश्चन हो सकते हैं जो उस टाइम पे बाहर से आ जाएं आपके एग्जाम में, शायद वो करंट अफेयर के हो सकते हैं क्वेश्चंस, या फिर करंट अफेयर भी आपको हम साथ में ही एक्सक्लूसिवली करवाते रहते हैं, मंथली करंट अफेयर आपको मिलते रहते हैं, आप लोग वीडियो study master पर देखते रहते होंगे।
लेकिन ऐसे क्वेश्चंस जो हैं मिसलेनियस टॉपिक्स में भी आपको यहाँ पर सारे करवाए जाते हैं, तो इसलिए question series आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन, हॉकी, टेबल टेनिस या गोल्फ? तो जो सुल्तान अजलान शाह कप है यह हॉकी से संबंधित है, याद रहेगा आपको। और इसकी शुरुआत जो है मलेशिया में की गई थी। सुल्तान अजलान शाह कप हॉकी की एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता है। इसकी शुरुआत 1983 में हुई थी। यह मलेशिया में होता है और इसका नाम मलेशिया के नौवें राजा सुल्तान अजलान शाह के नाम पर पड़ा। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि सुल्तान अजलान शाह कप कहाँ पर होता है, मलेशिया में होता है, किस खेल से संबंधित है, हॉकी से संबंधित है, और इसके अलावा क्या है कि वो किसके नाम पर है, तो सुल्तान मलेशिया के नौवें राजा सुल्तान अजलान शाह के नाम पर इसका नाम पड़ा है। सारे क्वेश्चंस कवर हो गए। भारत में नोट छपाई की जगह निम्नलिखित में से कहाँ पर है? तो नोट भारत में कहाँ कहाँ पर छपते हैं? ऑप्शंस देख लीजिए यहाँ पर, नासिक, होशंगाबाद, हैदराबाद, औरंगाबाद या फिर देवास। तो यहाँ पर औरंगाबाद में जो है नोट्स की छपाई नहीं होती। इसके अलावा नासिक, होशंगाबाद, हैदराबाद और देवास में नोटों की छपाई होती है। दस ऑप्शंस कौन सा है? एक दो तीन चार, ये चार नहीं है, एक दो तीन पाँच। तो सही उत्तर क्या है? बी। भारत में नोट की छपाई कहाँ कहाँ पर होती है? नासिक, होशंगाबाद, हैदराबाद और देवास में। देख लीजिए यहाँ पर। भारत में चार मुद्रा नोट प्रिंटिंग प्रेस है। पहली है मैसूर कर्नाटक में, दूसरी है सलबोनी पश्चिम बंगाल में, तीसरी कहाँ पर है? तीसरी है नासिक महाराष्ट्र में, चौथी देवास मध्य प्रदेश में। तो कई बार क्या होता है, क्वेश्चन मैच द फॉलोइंग में आ जाता है, निम्न में आपस में सही मिलान करें। तो मैसूर कर्नाटक, सलबोनी पश्चिम बंगाल, देवास मध्य प्रदेश, नासिक महाराष्ट्र। इसके अलावा चार जगह जहां पर सिक्के बनाए जाते हैं, कोलकाता, हैदराबाद, मुंबई और नोएडा। ये चार जगह आपने याद रखनी है। कई बार क्वेश्चन यहाँ से भी पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से किन किन जगहों पर सिक्के बनाए जाते हैं। कोलकाता, हैदराबाद, मुंबई, नोएडा। उसके अलावा एक और याद रखिए, सुरक्षा पेपर मिल की स्थापना 1968 में होशंगाबाद में की गई थी, मध्य प्रदेश में है, जहां पर बैंक नोट्स के लिए कागजात बनाने के लिए की गई थी। तो आप ध्यान रखेंगे कि होशंगाबाद में जो है नोट नहीं छपते हैं, नोट तो इन चार जगहों पर छपते हैं। यहाँ पर क्या है, कागज तैयार किया जाता है जिन पर नोट छपते हैं। सुरक्षा पेपर मिल की स्थापना यहाँ पर याद रहेगा आपको। और अगर कोई क्वेश्चन मान लीजिए समझ में नहीं आता तो थोड़ा सा वीडियो को 10-20 सेकंड पीछे करके देख लिया कीजिए, ताकि वो क्वेश्चन आपको याद रहे और चीज़ों को नोट डाउन भी कर लिया करो। और मैंने अभी तक 20 क्वेश्चन करवा दिए हैं और टोटल यहाँ पर आपको 25 क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। तो आप लोग वीडियो के लास्ट में कमेंट जरूर किया करो कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं, मतलब 25 में से आपको कितने क्वेश्चंस आते थे। इससे क्या हमें भी ये रहता है कि ठीक है, कितने बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कितने बच्चों ने ये सीरीज देखी है, कितने बच्चों को इससे बेनिफिट मिल रहा है। और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो।
व्यवहार्यता गैप फंडिंग योजना VGF viability gap funding scheme के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यहाँ पर सत्य नहीं पूछा गया है। वीजीएफ के तहत केंद्र सरकार सार्वजनिक निजी साझेदारी मोड में लागू होने वाली परियोजनाओं की पूंजीगत लागत का 20 परसेंट तक मिलता है। तो बिल्कुल यहाँ पर ठीक है, जो वीजीएफ योजनाएँ होती हैं वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम्स, इसमें 20 परसेंट तक मिलता है। इस योजना को वित्त मंत्रालय द्वारा प्रशासित किया जाता है, तो इसको एडमिनिस्टर कौन करता है? वित्त मंत्रालय मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री करती है, ये भी ठीक है। वीजीएफ के लिए पात्र क्षेत्र बुनियाद बुनियादी ढांचे, स्वास्थ्य और शिक्षा हैं। तो वीजीएफ के लिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये तीनों नहीं है। वीजीएफ के पात्र क्षेत्र बुनियादी ढांचे, स्वास्थ्य और शिक्षा, तो इसके लिए जो वीजीएफ के लिए बुनियादी ढांचे ही हैं, स्वास्थ्य और शिक्षा नहीं है, ध्यान रखना। तो ये यहाँ पर गलत है, हमारा आंसर क्या है? सी। वीजीएफ एक बल गुणक है जिससे सरकार अपने संसाधनों को अधिक प्रभावी ढंग से पहुँचने में सक्षम बनाती है। ये पढ़ लीजिए यहाँ पर आपको। उच्च आर्थिक रिटर्न के साथ कई परियोजनाएँ हैं, लेकिन वित्तीय रिटर्न लाभ प्राप्त निवेशक के लिए पर्याप्त नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर एक ग्रामीण सड़क कई गांवों को पास के शहर में जोड़ती है। इससे इन गांवों को बाजार अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करके भारी आर्थिक लाभ मिलेगा, लेकिन कम आमदनी के कारण उपयोगकर्ता शुल्क चार्ज करना संभव नहीं होगा। अब आपने देखा होगा कि जो आप हाईवे यूज करते हो तो हाईवे पे आपको क्या टोल टैक्स देना पड़ता है, क्योंकि इसको national highway authority of India NHAI इसको रेगुलेट कर रहा है, इसको संभाल रहा है। लेकिन जो आपके स्टेट रोड हैं या फिर जो आपके स्टेट रोड्स पे भी क्या होता है, कई बार टैक्स होता है, वहां पर भी टोल टैक्स दिया जाता है। लेकिन जो आपकी ग्रामीण सड़क योजनाएं हैं, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना है, अगर उससे कोई बनी हो जो गांवों को जोड़ती हो या फिर किसी छोटे गांव को किसी छोटे शहर से जोड़ती हो, तो वहां पर आपको कभी भी टोल टैक्स नहीं देना पड़ता। तो यही इस क्वेश्चन में बताया गया है कि वहां पर जो है ये दे पाना संभव ही नहीं है और वहां पर जो है निजी निवेश की संभावना भी कम रहती है, क्योंकि छोटी सड़कें होती हैं, कम लागत है, तो सरकार खुद ही वो खर्च उठा सकती है, तो वहां पर जो है प्राइवेट गवर्नमेंट पार्टनरशिप की जरूरत नहीं होती। एलिफेंटा की गुफाएं मुख्य रूप से किस वंश वंश से संबंधित है? तो जो एलिफेंटा की गुफाएं हैं वो किस वंश से संबंधित हैं? चालुक्य, चोल, चेर या राष्ट्रकूट? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट से संबंधित है एलिफेंटा की गुफाएं। और 1987 में एलिफेंटा की गुफाओं को क्या किया गया था? यूनेस्को ने विश्व धरोहर में शामिल कर लिया था। एलिफेंटा की गुफाओं को उन्नीस सौ सतासी में विश्व धरोहर में शामिल कर लिया गया था, वर्ल्ड हेरिटेज के रूप में इसको किया गया था शामिल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? Central Institute of Indian Languages located कहाँ पर है ये? बेंगलुरु, मैसूर, मुंबई या फिर दिल्ली? आपको क्वेश्चन पता होना चाहिए कहाँ पर है ये, मैसूर के अंदर। चलिए मैसूर बताइए किस राज्य में है, किस स्टेट के अंदर है मैसूर?
केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ पर है? मैसूर के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तरी अमेरिका की कौन सी मुख्य नदियाँ रॉकी पर्वत श्रेणी से निकलती हैं? उत्तरी अमेरिका की कौन सी मुख्य नदियाँ रॉकी पर्वत श्रेणी से निकलती हैं? Mississippi, Missouri, Colorado, Rio Grande या फिर कोलंबिया। पाँच नदियों के यहाँ पर नाम दिए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर मिसौरी, कोलोराडो और जो कोलंबिया है, ये तीन नदियाँ हैं जो यहाँ पर रॉकी पर्वत श्रेणी से निकलती हैं। याद रखेंगे मिसौरी, इसको कि मिसौरी, सॉरी मिसौरी, कोलोराडो और कोलंबिया। तो आप इसको याद कर लीजिए, डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फिर वो चार नदियां दे देगा, किसी एक के बारे में पूछेगा, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन सी नदियां जो है रॉकी पर्वत से निकलती हैं। तो मिसौरी नदी जो है उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो मिसौरी नदी है नॉर्थ अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, यह पश्चिम मोंटाना से निकलती है। कोलोराडो नदी की लंबाई 1450 किलोमीटर है। चलिए आपके लिए क्वेश्चन है, गंगा और ब्रह्मपुत्र, इन दोनों नदियों की लंबाई बताइए। गंगा और ब्रह्मपुत्र की लंबाई कितनी है? ये सिंपल सा क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ जाता है और स्टूडेंट वहां पर क्या होता है, कंफ्यूजन की वजह से गलत करके आ जाता है, क्योंकि वहां पर ऑप्शंस बहुत नजदीक नजदीक दिए होते हैं, तो इसलिए क्वेश्चंस को आपको एग्जैक्ट पता होना चाहिए। यह अमेरिका और मैक्सिको में प्रवाहित होती है। कौन सी नदी? कोलोराडो। इसके अलावा जो कोलंबिया नदी है वो कनाडा में ब्रिटिश कोलंबिया से निकलती है। यह नदी अमेरिका और कनाडा के बीच में बहती है। याद रहेंगे आपको तीनों नदियों के नाम। मिसौरी नदी नोट डाउन कर लीजिए, तभी याद रहेगा आपको। थोड़ा सा टफ है लेकिन क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। मिसौरी नदी, कोलोराडो नदी, तीसरी यहाँ पर कौन सी है? कोलंबिया नदी। तो ये तीनों नाम याद रखना, कहाँ से निकलती हैं? ये रॉकी पर्वत से निकलती हैं। पीर पंजाल पर्वत श्रेणी किस राज्य में स्थित है? पीर पंजाल पर्वत श्रेणी किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब या फिर उत्तराखंड। सबसे सिंपल क्वेश्चन है, पीर पंजाल पर्वत श्रेणी जो है जम्मू कश्मीर के अंदर है। बी इसका सही उत्तर है। देख लीजिए यहाँ पर पीर पंजाल श्रेणी आंतरिक हिमालय में स्थित है। यह पूर्व पूर्व पश्चिम की ओर हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर व पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में स्थित है। इसकी ऊंचाई 1400 मीटर से लेकर 4100 मीटर के बीच में है। याद रहेगा ऑप्शन के हिसाब से आपका सही आंसर क्या है? जम्मू कश्मीर। तो ये हमारे 25 क्वेश्चंस थे। आपके कितने क्वेश्चंस ठीक हुए हैं कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर बताएँ।
Practice can make you succeed. Practice जरूर कीजिए। प्रैक्टिस के लिए test series अवेलेबल है, test series आप लोग ले सकते हैं। इन फ़ोन नंबर पर मैसेज करके, व्हाट्सएप करके, कॉल करके, टेलीग्राम पे मैसेज करके सेम नंबर पर आप लोग पता कर सकते हैं। study material के बारे में पूछ सकते हैं, notes के बारे में पता कर सकते हैं। आपको study material मिल जाएगा, notes मिल जाएंगे, test series मिल जाएगी। इसके अलावा आप हमारी ऑफिशियल एप्लीकेशन है study master official play store से, वो भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, नए नए exams के बारे में अपडेट के लिए और बहुत सारी चीज़ों के लिए, Questions के लिए आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट visit कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, यहाँ से जाके आप इसकी PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारा Telegram Channel है। कई बच्चे क्या करते हैं कि उनको वेबसाइट पे जाना अच्छा नहीं लगता, कई टाइम लगता है वहाँ पर वेबसाइट में ढूंढने में चीज़ों को, तो वहाँ पर हमारा ऑफिशियल Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर काफ़ी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट भी दी जाती हैं, तो ये भी ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कोई भी आपका फीडबैक हो, फीडबैक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करोगे तभी आपको जो है नोटिफिकेशन मिलेगा। बेल आइकन दबा लेना, आपको कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी। कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।